श्रीकाल नमस्ते जी आनों बच्चे स्वागते तोड़े एक बार फिर मेरे चैनल पंजाबी लर्निंग विद मोहिता विच आई दी लड़ी विच अगला पार्थ जड़ा करन जा रहे हो है बारवीं क्लास सा एक निबंध है शीशे सामने और लिख्या किस दो है डॉक्टर शीट सिंग सीतल दा एजड़ा निबंध है न डॉक्टर ने आपने बारे लेखक ने अपने बारे ही आतम चित्तर ही किता है अपने आत्ता, आपनी अरुचियां ओन्रह यह लिख्यो है पर इस दनाम शीशे सामने क्यों है जूदो तुस्री आपना अक्ष आपना ही रूप वीक दे तो आपने बारे होर जान देओना कि तरड़ा चैरे दी लोक किस रधर आ रहीं है तरड़ा अपने आपने तुसी वेक दियो चिशे वीक वीक है उससे तरह कभी ने ट्रड़ा लेखक है उसने आपना ही आतम चित्तर जड़ा है ओ दिखाया अपने आपनों पेश कीता है पहला लिखे रहे हैं कि जड़ा लेखक उस दा जनम स्याल कोट पाकिस्तान वेच होया है बारा साल दी उमर वेच जड़ा लेखक सी ओ स्कूल वेच पढ़न वास्ते गया सी लेखक दा जनम स्याल कोट पाकिस्तान वेच ओए है बारा साल दी उमर वीच ओ स्कूल पढ़न वास्ते गया लेखक शिरू तो इकाट खान दा सी काटी बोल दा सी ते काट ही सोन दा सी और उसनू लेखक नू लोकान विच लोकाना मिलन नाल या लोकान दी पीड विच जानतो थोड़ा जयो कबरोंदा सी ओ आपने आपच इकल्ला रहके बात वद लेख नी बंद कवीता खानिया यहनी की साहतिक रुचिया मरुस देरे जड़ा की रुजान सी लेखक अपने खुबषूर्ति वाल यापने पहरावे वाल कात त्यान देनननननने विच जान दा सी बेफिकर देनं मतलब जिदेज कोई फिकर न आई को responsibility, जिम्मेवारी जड़ी ना है जवानी नो अलड कहनदा सी ते और बड़ापे नो कहनदा सी रज्या आया यहनी कि मैं जदो कहनदा कि जदो कोई व्यक्ति बुड़ा होए या वो बुड़ा खुद होए तो उसमें लगे कि उसने अपने जीवन नो पर पूर जीया है चंगी तरह जीया है एक कॉश्चन ज़रूर आ सकदा है कि लेखक जड़ा है जवानी नो बुड़ापे नो और बचपनो की कहनदा है बुड़ापे नो की कहनदा है बेफिक्रा जवानी नो कहनदा है अललड और बुड़ापे च कहनदा है कि रज्या आया वेखना चानदा है ओहो इस जड़ा लेखक है अपने निंदा सुनके अपने बुराईयां सुनके अकर उस दी को निंदा करता है ताम यो खुश रेंदा है इसलिए खुश रेंदा है क्योंकि उसनों पता लगदे कि उस कमियां की है उसनों आतम मंथन करके उसनों सुदारंदी फिर कोशिश करता पशन करते है। उसनों गुस्सा बहुत काटानदा है, इस सारे चीज़ां छोटियां छोटियां ने, पर बहुत इंपॉर्टन ने, अकसर question विच जदो आजान दियाने, फिर बच्चे confused हो जान देनी कि ए चीज़ आपा विच पड़ी नहीं सी, लेखक नूँ पैसे आ नालवी जड़ा की बहुता प्यार नहीं है, जरूरत दे पैसे उसकोल होनता ठीक है, वाद पैसे रखना उसनों कोई जरूरी नहीं लगदा सी, लेखक दी जेव विच, question जरूर आएगा, कि लेखक दी जेव विच अक्सर की रहन दा सी, लेखक अपनी जेव विच हमेशा मोंगफली, रियोडियां, अखरोट गिरी, या फिर काजू या बदाम दे कुछ हमेशा आइटम ऐसरा दी अपने कोल चुटमुट रखदा सी, लेखक नू चा दा बहुत जादा शौक सी, चा उसनो बहुत पसांद सी, नमकीन चावल उसनो विशेश जड़े की पसांद लाग दे सा, नो इना चीजा नू जादा खाना पसांद करता सी, उस दे खान दा कोई पका समय नहीं सी, कि उन नाशता है, फिर दुपैर दा है, फ लेखक जड़ा सी, क्यों खुल मानना चांदा सी, उस चांदा सी, कि नाम मैं किसे दी, जिन्दीगी चिदखल दावाना, कोई मेरी जिन्दीगी च्तवे लिव और लेट लिव वाला नजरिया उसता सी, इस करके उस दी पहली पतनी सी, तंग दिल वाली सी, उस तो जादा कोश्चन जादा प्रशन करती सी, उस परेपुछ दी सी, कि थे गया, क्यों हो गया, कि में गया इस दी प्रशन पुछ दी सी, इस करके उस दी पहली पतनी जड़ी उसनु चड़ के चलेगी सी, फिर उस द व्या होया दूसरी ओरत ना, पर वो जड़ी दूसरी पतनी है, सबासी, उससे दा उससे दा विस सबासी, इसलिए उस दी तूसरी पतनी चंगी निबल लाग पए, क्योंकि वी खुल मालन वाली ओरत सी, उस लेखक नू बाग बनी दा बौश ओक सी, लेखक नू अधी रात नू जिदो कि सारे लोग सोजान दे हान, अपने अपने करा चले उस विक उसनू सडगा ते कुमना, जादा देर तक लंबी सेयर करना, उसनू जारा चिद्जा जड़ा पसांद सन। और लेखक जड़ा सी, गोश्टियां विच पाग लेंदा सी, जिसरा कोई भी किते समागम हुंदा सी, उथे जाके पाशन देना वी उसनू पसांद सी, उ पंजाबी वेची जड़ा की साब कुछ लिखना चौंदा सी, सो ए सी निबांध शीशे सामने, थोड़े तानो इस दे कौस्चन समझा देनिया की लेखक दा जनम किते हो ऐसी, स्याल कोट पाकिस्तान विच हो ऐसी, लेखक जड़ा सी, उसनू जादा खान विच पसांद सी, नमकीन चावल उसनो बसांद सी, जादा शकीन सी, लेखक किस तरा जीवन जीवन लेखक बचपन नो किस तरा जवानी नो किस तरा और बुड़े पे नो किस तरा देखदा सी, बचपन नो बे फिकरा, जवानी नो अलड़ और बुड़े पे नो रज्या होया जड़ा की कोश्चन आ सकता है कि लेखक दे खांड पीन बारे तुसी की जान दे लिख सकते हो लेखक काट खांदा सी उसी जे विच हर्स वक्त मुंगफली रे ओडियां अखरोड़ी किरी काजू वदाम रहन दे सन पर उनने समय से कदी रोटी नहीं खांदा सी उसनों नमकीन चावल जड़ी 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 पाशादी काम करता रहे एक कोश्चन जड़ा कि पिछले 2-3 साल तो हर वरी बोर्ड पेपर चार रहा है और कई वरी रही जान दा है कोश्चन इसनों ज़रूर नोट टरना कि पेंड दे लोग जीत सिंग सीतल दे पेंड दे लोग उसनों की कहके ब बोग कहके बिलोण दे सन एक कोश्चन कई वरी बंदब 2-3 साल तो लगातार आय रहे अकसर बच्चे जड़ा की चड़ा देन देन याद नहीं आंदा फिर एक और कोश्चन जड़ा आंदा है कि लेखक दी पहली पतनी उसनों क्यों चड़के गई सी उस दे तांग नजरिय फिर दूसरा है लेखक दी वर्तमान पतनीता की नाम है प्रकाशवती फिक है इस इस बैब बच्चियां विच पागलना उस सब्लमSK, अधी खूख पुच्छुए जासगने कंपान, और वैसे भागन न करना, बच्यान न अल खेड़न शार करना, और अधी राध न जाके शायर करना ऐसी साण नि भन डॉक्टर जीड सितल शीशे सामने लास्ट वीच एक पर फिर कॉशिन के रही है, ये कॉशिन जूर याद कर लेना कि पिंड दे लोग की डॉक्टर जीतिंग सीतल नो की कहके बलॉंदे सान, भूग कहके सो उमीद कर रही है इन निबन जड़ा तानों चंगी तरह समझ आ गया आएगा पर फिर भी जे कुछ चीज रहेगी है, कमेंट पॉस्ट लिखती है, उसनों दुबारा करांदी, पूरी कोशिश करांगी